हेलो दोस्तों, welcome back on Shukla ji YouTube channel. दोस्तों, अगर आप एक ब्लॉगर बनना चाहते हैं तो उसके लिए आपके पास एक अच्छा सा GoPro होना ज़रूरी है। अगर आपका कंटेंट अच्छा नहीं रहेगा तो आपको कोई देखेगा नहीं। बहुत लोग आपको सजेस्ट करते हैं कि आपको फ़ोन लेना चाहिए और सबसे पहले आपको ब्लॉगिंग फ़ोन से स्टार्ट करना चाहिए। फ़ोन से स्टार्ट करने से क्या होता है कि आप मेहनत भी करते हो, ट्रैवल भी करते हो, घूमते भी हो, वीडियो भी बनाते हो, लेकिन आप मोबाइल से जो वीडियो बनाते हो उससे ज़्यादा दिन तक आप वीडियो नहीं बना पाओगे क्योंकि आपके पास क्वालिटी नहीं रहेगी। क्वालिटी नहीं रहेगी तो आपके पास जो आपका ऑडियंस है, जो आपके सब्सक्राइबर है, वो आपके पास ज़्यादा दिन तक टिकेंगे नहीं। तो आज मैं आपको लेकर आया हूं एक स्मार्ट GoPro, जिसके साथ मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप एक GoPro खरीदना चाहते हैं तो एक GoPro के साथ आपको क्या-क्या खरीदना चाहिए और इसको खरीदने के लिए आपका कितना पैसा लगेगा। तो बने रहिए इस वीडियो में और इस वीडियो को पूरा देखिए। अगर वीडियो पसंद आए तो आपका अपना चैनल Shukla Ji को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं कि GoPro के साथ आपको क्या-क्या खरीदने की ज़रूरत पड़ेगी। दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हो मेरे पास इतना सारा सामान है। अब मैं इसको एक एक प्रोडक्ट को रिव्यू करूंगा और आपको दिखाऊंगा और आपको बताऊंगा कि इसको क्यों खरीदना चाहिए और इसको क्यों लेना चाहिए और GoPro के साथ आपको क्या-क्या लेना पड़ता है। तो सारा का सारा चीज़ आज की इस वीडियो में कंप्लीट वीडियो बनाऊंगा और आपको दिखाऊंगा और उसके क्या-क्या यूजेस हैं और आपको समझ में आ जाएगा इस वीडियो को देखने के बाद कि आपको क्या-क्या लेना चाहिए और क्या-क्या नहीं लेना चाहिए। सो दोस्तों, ये है GoPro का कैरी बैग और इसका जो अनबॉक्सिंग है मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, तो आप उसको जाकर देख सकते हैं कि GoPro के साथ क्या-क्या मिलता है। हालांकि मैं आपको एक बार छोटा सा रिव्यू ज़रूर दिखा देता हूं यहां पर कि GoPro के साथ आपको क्या-क्या मिलेगा। दोस्तों, जैसा कि ये देख सकते हैं कि हमारे पास है ये GoPro, GoPro ही कैमरा है और इसके साथ एक बैटरी इसमें ऑलरेडी लगी हुई है और एक बैटरी यहाँ पर है। तो आपको दो बैटरी वाला GoPro लेना है क्योंकि अगर, अगर आपको ब्लॉगिंग करना है तो ब्लॉगिंग के लिए आपका जो कंटेंट है, जैसे कि अगर आप GoPro से ब्लॉगिंग करते हैं तो अगर आपके पास एक ही बैटरी है तो वो एक घंटे में डिस्चार्ज हो जाएगा, इसलिए आपको दो बैटरी लेनी है। इसके साथ ही साथ यहाँ पर ये रिमोट है, तो ये कौन सा मॉडल है और मैंने कौन सा ख़रीदा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक दे दूंगा, तो आप इसकी अगर अनबॉक्सिंग भी देखना चाहते हैं तो आप जाके हमारे दूसरे वीडियो को देख सकते हैं। बाकी इसका जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो दोस्तों, ये रहा GoPro। GoPro के बारे में मैंने आपको बता दिया है। दोस्तों, ये है स्क्रीन प्रोटेक्टर। GoPro में आपको फ्रंट और बैक साइड में स्क्रीन प्रोटेक्टर लगेगा, तो ये आपको लेना पड़ेगा। तो इसको मैं भी इसको अभी मैं आपको रिव्यू करके दिखा देता हूँ। अभी मैंने भी ले रखा है और इसको ओपन नहीं किया। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हो gopro10 लिखा हुआ है और उसका ये स्क्रीन प्रोटेक्टर है और इसमें आपको ये इस तरह से आपको इसमें दिख जाएगा, इतने सारे देख रहे हो, जैसे कि ये स्टिकर वगैरह हैं, तो ये सारे अभी मुझे अपने GoPro में लगाना है, तो ये भी आपको ख़रीदना पड़ेगा। उसके जो टेम्पर्ड है, ये टेम्पर्ड उसके स्क्रीन पर प्रोटेक्ट करने के लिए ताकि स्क्रैच ना आए, तो ये इतने सारे टेम्पर्ड हैं, आपको लगाना पड़ेगा। तो इसका भी लिंक मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। दोस्तों, स्क्रीन प्रोटेक्टर के बाद आपको लेना पड़ेगा ये सैंडिस्क का मेमोरी कार्ड। ये कौन सा मेमोरी कार्ड है, जब आप परचेज़ करते हो उस समय आप कंफ्यूज हो जाते हो, तो इसमें भी एक क्वालिटी, एक खासियत है, तो इसको भी आपको देख कर लेना पड़ेगा। और इसका जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और आपको मैं इसको नज़दीक से दिखा देता हूँ कि ये कौन सा मॉडल है और कैसे पता लगेगा कि आपको यही खरीदना है।
दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर दो सौ छप्पन जी बी है और यहाँ की जो स्पीड है अप टू 90 एमबीपीएस और यहाँ का इसका जो है 130 है। तो आपको जो ये SanDisk का ये मेमोरी कार्ड लेना है, आपको यही लेना है, एकदम 190 होना चाहिए और 130 होना चाहिए। तो इस पर आपको फोकस करना है और आपको यही प्रोडक्ट लेना है।
तो दोस्तों, इसका लेने का मतलब ये है कि अगर आप जब तक उसमें मेमोरी कार्ड नहीं लगाएंगे, जैसे कि आप GoPro लेते हैं तो उसमें मेमोरी कार्ड नहीं आता है, तो आपको ये अलग से ख़रीदना पड़ेगा। और दो सौ छप्पन जी बी इसलिए लेना पड़ेगा कि अगर आप 128 लेते हैं और आप GoPro से 5 मिनट की भी वीडियो शूट करते हैं तो वो एक जी बी का हो जाता है। और कहीं अगर आप लॉन्ग टूर पे गए हैं और आपके पास स्टोरेज नहीं है तो इससे अच्छा कि आप इसको एक बार में दो सौ छप्पन जी बी खरीद सकते हैं, तो ये आपका काफ़ी दिन तक चल जाएगा और काफ़ी जो आपका बैकअप है स्टोर कर लेगा।
दोस्तों इसके साथ ही साथ ये उलांजी का ये प्रोडक्ट है। ये प्रोडक्ट क्या है, इसके अंदर क्या है, मैं आपको पहले नज़दीक से दिखा देता हूँ।
आप यहाँ पे डिब्बे देख लीजिए, यहाँ पे लिखा यूलांजी और इस तरह का ये प्रोटेक्टर है, ये GoPro के ऊपर लगता है। जैसे कि अगर आपका GoPro ऐसे गिर गया तो उसको ये प्रोटेक्ट कर सकता है। उसके साथ ही साथ यहाँ पर आपको ये मिलता है, इसको आप अपने GoPro पर सेट कर सकते हैं। कैसे सेट करना है ये अभी मैं आपको सब कुछ लगा कर दिखाता हूँ। दोस्तों इसके साथ ही साथ GoPro का एडॉप्टर आता है, वो चार हज़ार रुपये का है, तो वो मेरे पास नहीं है, मैं उसको बाद में ख़रीदूंगा। उसके बाद आपका एक गन माइक आता है जो वॉइस क्वालिटी को क्लियर करने के लिए, जैसे कि अगर आप फ्रंट पर बोल रहे हैं सिर्फ आपकी आवाज़ सुनाई दे, आपके पीछे कौन है क्या बोल रहे हैं उनकी आवाज़ आपके वीडियो में ना सुनाई दे, तो वो प्रोटेक्टर लेना पड़ेगा। तो चार चार हज़ार रुपये का वो है, तो वो अभी मेरे पास पैसे नहीं है तो इसलिए मैंने नहीं ख़रीदा। तो चलिए ये जो प्रोडक्ट है मेरे पास, इसको एक GoPro में सेट कैसे करते हैं मैं आपको अभी पूरा कंप्लीट सेटअप करके दिखाता हूं। दोस्तों ये रहा GoPro, और GoPro के अंदर सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि बैटरी कैसे इंसर्ट करनी है। तो ये बैटरी जो है ऐसे होनी चाहिए और आपको कैमरा ऐसे पकड़ना है, ठीक है। ऐसे पकड़ने के बाद आप अपनी बैटरी को इसके अंदर ऐसे डाल सकते हैं और यहाँ पर आपको प्रेस कर देना। प्रेस कर दिया दोस्तों। इसके बाद जो ये मेमोरी कार्ड है
ये मेमोरी कार्ड। दोस्तों ये जो मेमोरी कार्ड है इसको मैंने उसमें ऑलरेडी इंसर्ट कर रखा है, तो ये मैंने इसको इसमें ऐसे इंसर्ट कर दिया, तो ये मेरा GoPro और मेमोरी कार्ड दोनों लग गया। अब मैं इसको एक बार ऑन करके देख लेता हूँ। तो दोस्तों ये मेरी बैटरी लग चुकी है और GoPro ऑन हो चुका है। इसके साथ ही साथ अब इसमें और सारे जो आइटम है वो कैसे लगाने हैं वो सब कुछ मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों अब बारी आती है उलांजी के इस प्रोडक्ट का। तो अपना जो GoPro है इसको इसमें डालना है। तो GoPro में जो यहाँ पर ये केस लगता है बैटरी को ढकने के लिए, आपको इसको यहाँ से निकाल देना है। और सबसे पहले तो हमें इसको इस तरह से खींच लेना है, इसमें से ये इस तरह से आराम से इस तरह से हमने खींच लिया तो ये जो पार्ट है इसमें से निकल गया। उसके बाद यहाँ पर निशान बने हुए हैं, यहाँ पर निशान बने हुए हैं, आपको इसको खींचना है इस तरह से, आ, इस तरह से आपको इसको प्रेस करना है तो ये खुल जाएगा, इसका विंडो खुल गया। और यहाँ पर भी एक निशान बना हुआ है, ये निशान, तो आपको इसको क्या करना है, ऐसे करना है और इसको इस तरह से ऐसे करने के बाद इसको इस तरह से ओपन कर लेना है। तो ये पूरी तरह से अब ओपन हो चुका है। अब आपको अपना GoPro इसमें इंसर्ट करना है। उसके बाद इसको ऐसे बंद कर देना है और इसको इस तरह से बंद कर देना है। तो ये पूरी तरह से प्रोटेक्ट हो चुका है। अब ये बन चुका है पूरा ब्लॉगिंग कैमरा। उसके बाद अगर आप ये चाहें तो ये लगा सकते हैं इसमें, इस तरह से आप चाहें तो इसको इस तरह से सेट कर सकते हैं। तो ये जो उलांजी का प्रोडक्ट था इसके साथ बहुत सारे ऑप्शन मिले हैं। तो जैसे कि अगर आप यहाँ पे कभी गन माइक लगाते हैं, अभी मैंने इसको ओपन कर दिया है, छोड़ दिया है। अगर यहाँ पे कभी आप गन माइक लगाते हैं तो इसके साथ ये प्रोडक्ट भी मिला है, तो आप यहाँ पर अपना जो भी गन माइक रहेगा वो भी लगा सकते हैं। अगर आप अब रिकॉर्डिंग नहीं करना चाहते तो आप इसको निकाल सकते हो और इसको निकालने के बाद आप ये जो प्रोडक्ट है इसके कैमरे को इस तरह से आप ढक सकते हैं। तो ये जो आपका कैमरा है वो ढक चुका है। तो ये जो उलांजी का प्रोडक्ट है बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और ये जो है मैंने जो GoPro से बैटरी के लिए निकाला था, GoPro का जो यहाँ पे विंडो वाला था ये वो है।
तो दोस्तों इस तरह से अब जाकर हमारा एक GoPro का सेटअप तैयार होता है और इस तरह से हम ब्लॉगिंग कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ यहाँ पर एक स्टिक भी खरीदनी पड़ती है, वो मैं इस वीडियो में लाना और दिखाना भूल गया हूँ, तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। तो एक GoPro का सेटअप अच्छे से करने के लिए विदाउट इसके आप पहली बात तो ब्लॉगिंग कर नहीं पाओगे, तो आपको ये सारे प्रोडक्ट लेने ही पड़ेंगे। तो इन सारे प्रोडक्ट का आपसे कहीं कुछ मिस ना हो जाए, इसलिए सारे प्रोडक्ट का जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो आप अगर नहीं भी ख़रीदना चाहते तो आप जाके वहाँ पर देख सकते हैं और अगर आपको अच्छा लगे तो आप ख़रीद भी सकते हैं। तो इस तरह से जाकर पूरा सेटअप तैयार होता है।
तो अभी शाम हो चुकी है और मैं अभी जो GoPro ख़रीदा हूँ इसका पहली बार ये टेस्टिंग कर रहा हूँ, वीडियो बना रहा हूँ।
और अभी मैंने इसमें स्टिक नहीं लगाई तो अपने इस GoPro को अपने हाथ में इस तरह से रखा हुआ हूँ, तो हाथ में ही लेकर हमारे बैकग्राउंड को कितना दिखा रहा है इसको जानने के लिए मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और जैसे कि अभी आप देख सकते हो मैं अपने छत पर खड़ा हूँ और अपने छत से मैं चल रहा हूँ। और जब मैं इधर कर रहा हूँ तो इधर की जो वीडियो की क्वालिटी है वो बहुत अच्छी दिख रही है मुझे, और इस तरफ भी मुझे बहुत अच्छी दिख रही है। और इस तरफ से जैसे कि दिख रहा है कि सूर्यास्त तो होने वाला है, तो इस तरह से थोड़ी सी क्वालिटी जो हमारे फेस पे है। तो मैं कहना चाहता हूँ कि ये जो GoPro है नाइट में अच्छे से रिकॉर्ड नहीं करता, और ये जो मेरी वॉइस आ रही है सीधा अभी GoPro में के साउंड से आ रही है, और मैंने अभी इसमें कुछ भी नहीं लगा रखा, कोई भी गन माइक नहीं है। तो सिंपल सा अभी मैंने पूरा प्रोडक्ट भी नहीं ख़रीदा और जितना प्रोडक्ट था मेरे पास मैंने वो आपको दिखा दिया है।
तो जिन्होंने यहाँ तक आकर पूरी वीडियो को देखा है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। और प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आई हो, जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद।